ये हैं लक्ष्मी मीडिया वेंचर्स और आप देख रहे हैं वोईस टीवी खबर सबसिते नमस्कार वोईस टीवी पर आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ मनाल खान सुहाग नगरी में भी अब सुबा सुबा छाने लगती धुंद लोगों में संशाय प्रदूशड को लेकर या फिर कोहरे का असर ज्यादतर का मानना गंदगी की वज़ा से पनप्राहे धुआ सोजवा सुहाग नगरी में आज सुबा होते ही धुंद छा गई कुछ का कहना था कि ये कोहरे की धुंद है तो कई एक ने बताया कि प्रदूशड की धुंद है इस तरह से संशे बना रहा लेकिन ज्यादतर का मानना था अगर कोहरे की धुंद होती तो सर्दी का अलगी एहसास होता पर ऐसा नहीं है कुछ लोग कह रहे हैं कि कुछ अलगी आखों में जलन जैसा वातावरण नजर आया महीं सर्वे के मताबिक भाव का नगला इस्थित इंडस्ट्रियल एरिया वा एसन रोड इस्थित कारखानों की चिमनियों से निकलता धुआ भी वातावरण को प्रदूशर करने का कारिक कर रहा है जिनको लेकर अभी तक कोई कदम फिलहाल नहीं उठा जा रहा बाकी अगर ये प्रदूशर की धुंद है तो इसका ताथपर रहे है वातावरण में काफी गंदगी का घोल है जो लोगों को बीमारियों की ओल ले जा सकता है चिकिस्थक डॉक्टर राहुल जेन ने कहा प्रदूशर बहुत निचले इस्तर पर है गंदगी बढ़ती जा रही है इसलिए धुंद का च्छाना आम है इसके लिए मास्क थोड़े धीले पहनना चाहिए प्रोजवास से शेखर यादप किया रिपोर्ट देखिए इस समय कई सारे कौस की वज़े से प्रदूशन बहुत जादा है हवा में और एक युवाई जिसको हम बोलते है एर कॉलिटी इंडेक्स ये काफी गिरे हुए स्तर पर है इस समय और पॉल्यूशन में इस समय सास की बीमारियां दमा आगों में जलन कंजंक्टिवाइटिस और कुछ स्किन प्रॉब्लम्स ये बहुत आम बाते हैं जिनके लिए सबी लोगों को जागरूप होना चाहिए इनसे बचने के लिए क्या हुआ है देखिए पहले तो जब एयर कॉलिटी इंडेक्स यानि की हवा में पॉल्यूशन का इस्तर बहुत जादा है उस समय हम बाहर जाने से जितना कोशिश कर सकें बचें जैसे लोग दौड लगाने जा रहे या योगा कर रहे लंबी सांसे खीच रहे तो वह इस समय अगौईड करें और अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो मास्क लगाएं मास्क अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो साफी या कोई भी रुमाल बांदे और अच्छा होगा उसको थोड़ा सा गीला करके बांदें झाल बांदें तो साफी या कर सकते हैं तो साफी या कर सकते हैं